चैनल पे नए देखिए सब्सक्राइब लाल बटन बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। आज का जो स्टॉक है, जो कंपनी है astral poly technik limited, जून सात, आज तो आठ जून है, आज मार्केट बंद है, शनिवार है, लेकिन कल फ्राइडे को जो इसके लास्ट क्लोजिंग प्राइस था बीएसई पे तेरह सौ इकतीस रुपये सत्तर पैसे के आसपास, और जो साल का लो था आठ सौ सोलह रुपये, हाई था थर्टीन फिफ्टी फोर यानी कि तेरह सौ चौवन रुपये, यानी कि आजकल में ही इसने हाई बनाया है। और लगातार इस चार्ट पैटर्न पे अगर हम दो सालों के देख रहे हैं तो एक ग्रोथ है, सीढ़ीनुमा, स्टेप बाय स्टेप ये स्टॉक चलता गया और अच्छा रिटर्न देता गया। और अगर हम इसके डेटा देखते हैं, मार्केट कैपिटल इसकी पंद्रह हज़ार नौ सौ चौवन करोड़ की एक मिड कैप कंपनी है। अर्निंग पर शेयर है इसका सिक्सटीन पॉइंट फोर नाइन की, पी है एट्टी पॉइंट सेवन सिक्स जो कि इंडस्ट्री पी के कंपेरिजन में ये डबल है। इंडस्ट्री पी है forty two point zero seven की, डिलीवरी है इसकी डिलीवरेबल forty one point nine three percent और फेस वैल्यू एक की रह गई है। प्राइस टू बुक है ट्वेल्व पॉइंट थ्री फोर। हम जानना चाहेंगे पहले कि कंपनी करती क्या है। आपको बता दें कि एक प्लास्टिक के जो पाइप्स होते हैं जो कि प्लम्बिंग में या फिर जैसे कि प्राइवेट कॉलोनी अगर बनती है तो वहाँ पे बहुत सारे इस्तेमाल होती है, टाउनशिप बनती है तो वहाँ भी ज़रूरत पड़ती है, या कोई इंडस्ट्री बनती है तो वहाँ भी इसका इस्तेमाल ज़बरदस्त होता है। आ, सभी को उन पाइपों की ज़रूरत पड़ती है। चाहे पहले क्या होता था कि सीमेंट के पाइप ज़्यादा इस्तेमाल में आते थे, लेकिन हाल ही में गवर्नमेंट ने ऑफ इंडिया ने इसको अप्रूवल दिया है। जैसे कि फ़ॉरेन में अलग-अलग जगह प्लास्टिक के पाइप्स ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं बजाय सीमेंट के पाइप्स के, तो यहाँ पे भी अभी गवर्नमेंट ने इस अप्रूवल दे दिया है। तो इस वजह से इस सेक्टर में या इन कंपनियों पे ज़्यादा बिक्री या इनके रेवेन्यू बढ़ने के चांसेस हैं। और सीमेंट के पाइप्स क्या होते हैं जनरली कि एक तो बहुत हैवी वेट होते हैं, एक्सपेंसिव भी होते हैं, और अगर उनमें कुछ सालों में प्रॉब्लम आ जाती है क्योंकि आयरन अंदर उनके इस्तेमाल होता है तो एक समय के बाद वो गल जाते हैं। लेकिन प्लास्टिक के पाइप हल्के भी होते हैं और रिप्लेसमेंट में भी कोई दिक्कत नहीं जाती है, चीप भी मिल जाते हैं, सस्ते में मिल जाते हैं और लाइफ लॉन्ग चलते हैं। तो इस वजह से इनकी डिमांड अच्छी खासी बढ़ रही है और इस्तेमाल होते हैं ये जनरली एग्रीकल्चर्स में भी और इंडस्ट्रीज़ में भी और घरेलू उत्पादों में भी इस्तेमाल। जैसे कि ये पाइप्स हैं, अगर आप फिटिंग के कंपोनेंट्स देखेंगे तो ये देखिए, आपको भी अपने घर पे नल वल में प्लम्बिंग की ज़रूरत पड़ती है तो आप इनको लगाते हैं। और जो अधेसिव मतलब 25% इनको जो रेवेन्यू जनरेट होता है, जो आय है इनकी, ये अधेसिव मतलब गोंद कह लें या जो भी इन पाइप्स में चिपकाने में लगाने में जो इस्तेमाल होता है प्रोडक्ट पदार्थ, ये है। तो 25% इससे आय है और प्लास्टिक के पाइप्स और फिटिंग से इनको जो है 75% के आसपास की इनकम है। तो प्रोडक्ट्स देख के आप समझ गए होंगे कि ये आ, क्या करती है कंपनी, ज़बरदस्त प्लास्टिक से रिलेटेड कंपनी के प्रोडक्ट्स हैं। अब अगर हम जानना चाहें कि इसके रिजल्ट्स कैसे आए हैं तो एक गुड क्वालिटी कंपनी है, सेल्स ग्रोथ है इसकी 15.16% के आसपास और EBIT growth है फाइव इयर्स के एवरेज जो है 22.17% और नेट डेट टू इक्विटी यानी कि एक कर्जा फ्री कंपनी है इसे कह सकते हैं। ROC है return on capital employ 19.99% की, रिटर्न ऑन इक्विटी है 15.50 की।
और अगर हम फाइनेंशियल देखते हैं तो पहले हम ईयर ऑन ईयर देख लेते हैं। मार्च अठारह में जो इनकी नेट सेल्स थी छः सौ अड़तीस करोड़ की, वो हो गई सात सौ चौहत्तर करोड़ की मार्च उन्नीस में, जो कि twenty one point two seven percent की अपसाइड है। वहीं ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी जहां एक सौ तेरह करोड़ मार्च अठारह में थी, वहीं मार्च उन्नीस में हो गई एक सौ बीस करोड़, जो कि six point zero six percent की अपसाइड है। लेकिन नेट प्रॉफिट में यहाँ पे डाउन साइड है, सब कुछ लेने देने के बाद जो बचता है इनको नेट प्रॉफिट में, तो यहाँ पे चार दशमलव दो चार परसेंट की डाउन साइड है और मार्जिन में भी यहाँ पे two point two three percent की डाउन साइड है। तो ईयर ऑन ईयर में यहाँ पे इनके नेट प्रॉफिट और मार्जिन में काफ़ी प्रेशर है। लेकिन अगर हम दिसंबर 18 से मार्च 19 के कंपेयर करेंगे क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स में, तो यहाँ पे नेट सेल्स में भी 22.25% की अपसाइड है। वहीं ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी 28.45% की अपसाइड है और नेट प्रॉफिट में भी 17.93% की अपसाइड है। मार्जिन भी मेंटेन किया हुआ है, 0.75% की अपसाइड है। तो काफ़ी क्वार्टर के अच्छे रिजल्ट्स दिख रहे हैं यहाँ पे। और शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर हम देखते हैं तो प्रमोटर्स के पास है 58.48% जो कि 19 में भी सेम मेंटेन किया हुआ है, नो कोई भी शेयर गिरवी नहीं है। म्यूचुअल फंड्स की इसमें बारह स्कीम्स ने पैसे लगा रखे हैं। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं इसमें 116 यानी 21.93% के आसपास बने हुए, जो कि ज़बरदस्त होल्डिंग है। और हम आप जैसे खुदरा ग्राहक हैं 10.82% के आसपास। और ये देखिए डिविडेंड पेइंग स्टॉक है, लास्ट ईयर भी दिया था इसने दो दफ़ा। और टॉप सेगमेंट्स में प्लास्टिक अधेसिव यानी गोंद, और अपनी इंडस्ट्री में नंबर वन कंपनी है। तो अगर हम इसके रिटर्न्स देखें दस सालों में, तो देखिए दस सालों में इसने दिया ग्यारह हज़ार पाँच सौ परसेंट के रिटर्न, एक बहुत ही कमाल के रिटर्न्स है। यानी कि अगर हम कैलकुलेट करें कि अगर आपने एक लाख भी लगाए होते तो वो एक करोड़ के ऊपर हो गए आपके पैसे। और पाँच सालों का जो रिटर्न है ना टू नाइन्टी परसेंट के आसपास है। चार सालों में भी एक ज़बरदस्त रिटर्न है दो सौ सैंतीस परसेंट के आसपास। तीन सालों में भी एक सौ तिरानवे यानी दो सौ परसेंट के आसपास है और दो सालों में भी एक सौ उन्नीस परसेंट के आसपास है। एक साल पहले जिन्होंने पैसे लगाए उनको भी थर्टी टू परसेंट के आसपास के रिटर्न मिल रहे हैं। ईयर टिल डेट भी सेवनटीन परसेंट के आसपास रिटर्न है। सिक्स मंथ में छब्बीस परसेंट के आसपास रिटर्न है। तीन मंथ में भी ग्यारह परसेंट के आसपास, वन मंथ में भी तेरह परसेंट। कहने का मतलब कि जब भी आपने पैसे लगाए हैं तो आपको कभी भी लॉस इसने नहीं बना के दिया है, पॉजिटिव रिटर्न ही दिए हैं। तो यही होता फ़र्क। आपको भले ही ज़रूर ये प्रीमियम इसका जो प्राइस है थोड़ा सा महंगा दिख रहा हो, लेकिन होता क्या अगर आप अच्छी कंपनियां जिनके प्रोडक्ट्स अच्छे होते हैं, जिन आ, जिनके काफ़ी अच्छे रेवेन्यूज़ आते हैं, तो वो आपको कभी घाटा या आपको कभी लॉस नहीं देते, अच्छा रिटर्न देते हैं। तो ऐसी कंपनियों में ज़रूर इन्वेस्ट करना चाहिए। लेकिन हाल फिलहाल अभी इस पर हमारी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, ये आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र या आपको भी थोड़ा स्टडी करना पड़ेगा कि आपको ये स्टॉक्स लेने चाहिए इस प्राइस पे कि नहीं लेने चाहिए, या फिर और गिरावट का हमें इंतज़ार करना चाहिए।
क्योंकि होता क्या है कि अभी काफ़ी भाग चुका है, जैसे कि इसका मेजर हम लोग किया पी रेशियो वगैरह से, लेकिन कंपनी ज़बरदस्त है। आने वाले समय में भी अभी इसका काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर में इस्तेमाल होते हैं प्रोडक्ट्स, चाहे टाउनशिप हो, चाहे आपका घर के प्रोडक्ट्स हों, चाहे इंडस्ट्री के प्रोडक्ट्स हों। तो मुझे लगता है कि गवर्नमेंट ने अगर अप्रूवल दिया है तो अभी हमारे देश में बहुत ग्रोथ होना बाकी है, बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर के काम होने बाकी है और इनमें सारे प्रोडक्ट्स इनके इस्तेमाल होने हैं। तो प्रोडक्ट्स तो बिकते रहेंगे और आने वाले अच्छे टाइम में भी आपको अच्छे रिटर्न्स बना के देते रहेंगे। तो आज मैं यहीं पे वीडियो वाइंड अप करना चाहूँगा दोस्तों, और ज़रूर आपकी कोई क्वेरी हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में आप हमें लिख के बताइएगा। एक फ्रेंड ने, हमारे सब्सक्राइबर फ्रेंड्स ने इस स्टॉक के बारे में पूछा था, तो मैंने काफ़ी इसके वेबसाइट पर जाके स्टडी किया, इसके प्रोडक्ट्स के बारे में जाना, तब जाके मैंने इसको कुछ डेटा आपको दिखा पाया हूँ। लेकिन अच्छे रिटर्न्स, दस सालों में बहुत अच्छे रिटर्न्स दिए हैं इसने, और मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में भी अच्छे रिटर्न्स मिलने चाहिए। अब वर्तमान समय में हमें क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए कि इस प्राइस पे क्या हमें लेना ठीक रहेगा, तो मैं तो यही सुझाव दूंगा कि अगर आप चाहें तो थोड़ा-थोड़ा ले लें। अगर आपको ये स्टॉक पसंद है, ये इंडस्ट्री या ये सेक्टर पसंद है तो लेते रहें। प्लास्टिक से रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं, पाइप से, और इस्तेमाल तो होने ही हैं, रिप्लेसमेंट में भी काफ़ी अच्छे इनके प्रोडक्ट्स इस्तेमाल होते हैं। तो ज़रूर आप इस पर स्टडी करें और थोड़े-थोड़े चाहें तो लेते रहें, हर गिरावट में लें, अगर नीचे के लेवल मिलता है तो ज़बरदस्त है, लेते रहें। और चलिए मैं वीडियो भी यहीं वाइंड अप करता हूँ। Thank you for watching this video.